कि बहुत सारे किसान भाई क्या करते हैं कि जो फर्स्ट स्प्रे होता है उसमें बहुत ऊँचे ऊँचे Fungicide इस्तेमाल कर लेते हैं, तो फिर बाद में जाके फिर वो दिक्कत आती है। तो आपसे यही निवेदन है कि आप जो पहला स्प्रे करो तो वो हल्के वाले Fungicide से स्टार्ट करें, ताकि बाद में आपको कोई मेजर समस्या का सामना नहीं करना पड़े और बाकी की दवाइयाँ अच्छे से काम करें। राम राम किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल khetorkisan। हमसे जुड़ें, लाइक एंड सब्सक्राइब करें ताकि हम जब भी कोई नई जानकारी साझा करें आप तक पहुंच सके। आज हम जिस फसल के बारे में बात करेंगे वो है अफीम की फसल। अभी आप सभी को पता है <clears throat> दो तीन दिनों से मौसम ख़राब हो रहा है, बरसात हो रही है, तो ऐसे में हमारी अफीम की फसल को हम कैसे बचाएं, कैसे सुरक्षित करें, पहला स्प्रे कौन सा करें ताकि हमारी फसल ख़राब होने से बच सके। हमारे अफीम की फसल में जो भी सर्वप्रथम जो मुख्य समस्या आती है वो कोड़नी की आती है और काली मस्सी की आती है। और एक मौसम ख़राब हो रहा है, पानी गिर रहा है, तो <clears throat> इससे भी पत्ते ख़राब हो रहे हैं, तो इसके लिए अपने को स्प्रे करने की आवश्यकता रहती है। तो वो अपन आगे बात करेंगे क्या क्या सावधानियां रखनी है, कौन कौन सी दवाइयों का इस्तेमाल करना है, डोज क्या रखना है, स्प्रे कब करना है, सारी बातें वीडियो में आपको आगे मिलेगी। आइए देखते हैं अफीम की फसल में क्या क्या समस्या आ रही है, क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है। ये इस तरह से पत्ते ख़राब हो रहे हैं और ये काली मस्सी का शिकायत हो रही है धीरे धीरे। अगर अपन इसकी रोकथाम नहीं करेंगे तो ये फिर आगे बढ़ेगी और हमारी फसल ख़राब होने के कगार पे पहुंच जाएगी। तो इसमें सबसे पहले तो अपने को जो जो पौधे ख़राब हो रहे हैं उनको पूरी तरह से हटा के खेत से बाहर फेंक देना है ताकि ये रोग आगे नहीं बढ़े। और इस तरह से पौधों को खेत से बाहर फेंक दें ताकि ये जो डैमेज पौधे हैं, जो बीमारी लगे हुए हैं, वो खेत से बाहर फेंक देंगे तो रोग ज़्यादा नहीं फैलेगा। अब इस रोग की रोकथाम के लिए और अपनी फसल अच्छी ग्रोथ करे, अच्छी चले और इस प्रकार की कोई समस्या नहीं हो, तो उसके लिए अपने को पहला स्प्रे करना रहता है Fungicide का। <clears throat> और मच्छर भी उड़ रहे हैं तो कुछ मच्छर की दवाई भी मिलाएंगे अपन साथ में। तो पहले स्प्रे में अपने को Fungicide लेना है, हल्का वाला, Carbendazim Mencozeb या फिर मेटालेक्सिल Mencozeb आता है वो ले लें, ये ये ले लें। मेरी सलाह रहेगी कि अपन निचले स्तर से अगर स्प्रे करते हुए जाएंगे तो अपने को बाद में समस्या नहीं आएगी। तो मैं ये Carbendazim Mencozeb लेकर आया हूँ। ये 40 ग्राम प्रति पंप के हिसाब से स्प्रे करेंगे हम अफीम की फसल में। दस आरी का प्लॉट है और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा चार टंकी में चार पंप स्प्रे करेंगे जिसमें पूरा प्लॉट अपना कवर हो जाएगा।
और इसके साथ में किसान भाइयों, मच्छर के लिए अपने को कुछ insecticide भी मिलाना रहेगा। तो ये अपन Thiamethoxam लेकर के आए हैं 25 परसेंट। तो इसका अपने को तीन ग्राम प्रति पंप के हिसाब से मिलाना रहता है। ये दो पुड़िया के अपन तीन पंप बनाएँगे और इसका इस, दोनों को कॉम्बिनेशन करके मिलाएँगे। और पाँच एम एल अपन सिलिकॉन बेस जो भी चिपको आपको मिल जाए वो पाँच एम एल प्रति पंप के हिसाब से टंकी भरने के बाद मिलाना है। विशेष ध्यान रखना है, टंकी भरने के बाद में ही चिपको आपको मिलाना रहता है, उससे पहले अपने को चिपको नहीं मिलाना है। और इस तरह से टंकी भर के और <clears throat> पूरे खेत में स्प्रे कर देना है। मैं एक बात विशेष आपसे कहना चाहता हूँ कि स्प्रे शाम के टाइम चार बजे के आसपास ही करें तो बेहतर होगा। और जहाँ तक हो सके थोड़ा मौसम अगर खुला हुआ हो तो और बेहतर रिजल्ट मिलेंगे अपने को। ये तो हो गई थी हमारे खेत में कौन कौन सी दवाइयों का इस्तेमाल करना है और क्या क्या सावधानी रखनी है। एक जो मेन प्रॉब्लम आती है वो मैं आपको एक बार फिर से बता देता, बता देना चाहता हूँ कि बहुत सारे किसान भाई क्या करते हैं कि जो फर्स्ट स्प्रे होता है उसमें बहुत ऊँचे ऊँचे Fungicide इस्तेमाल कर लेते हैं, तो फिर बाद में जाके फिर वो दिक्कत आती है। तो आपसे यही निवेदन है कि आप जो पहला स्प्रे करो तो वो हल्के वाले Fungicide से स्टार्ट करें, ताकि बाद में आपको कोई मेजर समस्या का सामना नहीं करना पड़े और बाकी की दवाइयाँ अच्छे से काम करें। अपन हाई डोज पहले इस्तेमाल कर लेंगे तो बाद में फिर आप क्या इस्तेमाल करोगे, इसलिए आप पहले हल्की दवाई का इस्तेमाल करें, ज़्यादा हैवी डोज न दें। इससे आपकी फसल ख़राब भी हो सकती है, बिना अनुभव के आप दवाई का इस्तेमाल न करें। तो ये तो हो गया था दवाइयों से संबंधित बातें और स्प्रे कब करना है, कैसे करना है। आगे भी अगर कोई समस्या आती है तो आपको वीडियो के माध्यम से बता दिया जाएगा। और आपकी भी कोई समस्या हो तो आप कमेंट में करके हमें बताइए क्या समस्या है, आपकी समस्या को समाधान किया जाएगा। राम राम साहब।